दोस्तों, Indian renewable energy development agency limited यानी ireda की बात करें, स्टॉक के अंदर आज काफ़ी अच्छी हमने तेज़ी देखी है। कल के अपर सर्किट के बाद आज फिर से तेज़ी है। जैसे कि आपको पता होगा, आज सैटरडे को बाजार क्लोज होता है, लेकिन स्पेशल लाइव ट्रेडिंग सेशन के तहत आज बाजार खोला गया था और दो ट्रेडिंग सेशन हुए आज, जिसमें आने वाले समय में किसी प्रकार की विपदा से किस तरह से बचा जाए, यानी कल कर को साइबर अटैक हो जाए या फिर देख सकते हो और कोई प्रॉब्लम आ जाए, मार्केट में किसी प्रकार की और कोई घटना हो जाए, तो किस तरह से बाज़ार को दूसरे प्लेटफॉर्म पे शिफ्ट करके सुचारू रूप से बाज़ार को आगे बढ़ाया जाए, किसी को कोई तकलीफ ना हो, निवेशकों का पैसा न डूबे, कोई नुकसान न हो, इसके लिए आज ये स्पेशल लाइव ट्रेडिंग सेशन किया गया था, जिससे आप समझ सकते हो कि आने वाले समय किसी मुसीबत से बचा जा सकता है। तो इसको लेकर आज बाज़ार खुला था, नॉर्मल ट्रेडिंग हुई है, लोगों ने यहाँ पे खरीदारी भी की और इंडियन renewable energy development agency के स्टॉक में भी हमने तेज़ी अच्छी देखी है। स्टॉक फिर से ऊपर जाने को तैयार हो रहा है। यहाँ पे एक बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है ireda को लेकर। ireda को अब बीएसई इंडेक्स के अंदर भी शामिल किया गया है। तो देख सकते हो कि ये काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है और इसके दम पे कह सकते हैं कि आने वाले समय एक शानदार तेज़ी की संभावना बन रहेगी, क्योंकि कंपनी लगातार मजबूत हो रही है। इसकी बिजनेस को देखेंगे, यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट भी निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले ireda के कारोबार की बात कर ले, स्टॉक की शुरुआत हुई 153 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई और देख सकते हो कि काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया। 150 का लो बना जो कल के लो के आसपास था, लेकिन क्लोजिंग जो है वो 160 के आसपास रही है। तो काफ़ी शानदार प्रदर्शन करता हुआ स्टॉक दिखाई दे रहा है। Seven point zero three percent की तेज़ी देखने को मिली है। कल फाइव परसेंट की तेज़ी थी, आज दो परसेंट की तेज़ी और बनी है। तो काफ़ी अच्छा रहा आज का इसका सफ़र। वो आप देख ही सकते हो इसकी परफॉर्मेंस के माध्यम से। 28 फरवरी को स्टॉक 151 के आसपास आ गया था, जहाँ पे 5 परसेंट का लोअर सर्किट लगा। 27 फरवरी की बात करें क्लोजिंग 154.90 के आसपास थी, यानी 155 के आसपास क्लोजिंग थी, जहाँ पे 2.2 परसेंट की हमें तेज़ी देखने को मिली। फिर देख सकते कि ट्वेंटी एट फेब को स्टॉक के अंदर गिरावट हुई, स्टॉक 149 के आसपास आ गया, जहाँ पे 3.6 परसेंट की काफ़ी बड़ी गिरावट हुई। फिर 29 फेब को स्टॉक फिर रिकवर हुआ, 150 के आसपास क्लोजिंग रही, जहाँ पे मात्र 0.5 परसेंट की तेज़ी थी। लेकिन एक मार्च काफ़ी शानदार रहा, नए महीने में इसने शानदार प्रदर्शन किया, इसमें अपर सर्किट लग गया, स्टॉक आ गया 157 के आसपास और आज स्टॉक 160 के आसपास आ गया। तो जो लोगों का टेंशन था उसमें थोड़ा सा ब्रेक लगाए कि ये लगातार गिर रहा है, अब इसने गिरना रोक दिया है, ये स्टॉक फिर से ऊपर जाने को तैयार हो रहा है। तो यहाँ पे बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है, बीएसई इंडेक्स में ireda को शामिल कर लिया गया है मिड कैप के अंदर।
तो आप देख सकते हो कि बहुत सारे जो है share यहाँ पे शामिल किए, जिसमें Jio financial service large cap में शामिल हो गया है। तो S and P B S C large cap index के अंदर जियो फाइनेंशियल सर्विस और मिड कैप के अंदर यहाँ पे ireda को शामिल किया गया है। तो ये देख कि डाउ जोन इंडेक्स और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का जॉइंट वेंचरशिप पार्टनरशिप के तहत ये एस एन पी इंडेक्स बनाया गया है। तो इस बी एस सी इंडेक्स में अब शामिल कर दिया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि इसके अलावा Tata technology, J S W infrastructure, Indian renewable energy development agency limited को शामिल किया गया मिड कैप कैटेगरी में। तो ये मिड कैप इंडेक्स में शामिल हो चुका है बी एस सी के। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो अब नया जो इंडेक्स में बदलाव हुआ है ये 18 मार्च से लागू हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कि 54 स्टॉक को S N B S C index के अंदर शामिल किया, स्मॉल कैप के अंदर शामिल किया गया। तो ये बदलाव हुआ है। आप देख सकते हो कि इसका मतलब इसका वेटेज बढ़ेगा, आने वाले समय इसमें फ्रेश इन्वेस्टमेंट आना शुरू होगा। यहाँ पे टोटल 57 स्टॉक को S and P B S C mid small cap index में शामिल किया गया है और 58 इंडेक्स जो स्टॉक है उनको S and P B S C all cap index में भी शामिल किया गया है। इससे पहले अगर आप देखो तो निफ्टी 500 के इंडेक्स का हिस्सा भी बन चुका है ireda. और आप देख सकते हो कि यह आने वाली जो देख सकते हो कि 27 मार्च 2024 से इस इंडेक्स के अंदर ये ट्रेड करना शुरू हो जाएगा। तो निफ्टी के अंदर भी आ चुका है, निफ्टी 500 का हिस्सा बन चुका है और दूसरी तरफ अब बीएसई मिड कैप के अंदर भी शामिल हो चुका है। तो ये लगातार मिलने वाली गुड न्यूज़ है जो इशारा करी है कि यहाँ पे एक शानदार तेजी की संभावना बनेगी। ऐसे में काफ़ी अच्छा मौका है कि लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके इसमें निवेश कर सकते हैं। और जैसे कि इसका सेक्टर जो काफ़ी अच्छा है, कंपनी आने वाले समय एक सब्सिडीज कंपनी बनाएगी जिसके माध्यम से अपने बिजनेस को तेज़ी से और आगे बढ़ाएगी। ये इसके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। यहाँ पे एक बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है पावर फाउंडेशन ऑफ इंडिया की तरफ से। एक देखिए renewable energy for sustainable development के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस की गई है जिसमें किस तरह से इस सेक्टर को आगे बढ़ाया जाए। ये 27 फरवरी 2024 को देखो कि देखे होटल अशोका न्यू दिल्ली में इस कॉन्फ्रेंस को किया गया है। और देख सकते हो सरकार इस समय पूरी तरह से संजीदा है कि ज़्यादा से ज़्यादा renewable सेक्टर की इंस्टॉल कैपेसिटी को बढ़ाया जाए, जिस तरह से देखें तो निवेश किस तरह से लाया जाए। स्पेशली देखें तो सरकार की ये सारी जो मंशा है यह साबित करिए कि आने वाले समय इस सेक्टर में तेज़ी की संभावना बिल्कुल बनेगी। तो काफ़ी माइक्रो स्मॉल फाइनेंस कंपनियां जो है वो भी यहाँ पे इसमें हिस्सा लिए थे। और ये कॉन्फ्रेंस है जो इससे आने वाले समय में नेट जीरो कार्बन पॉलिसी पर कैसे पहुँचा जाए उसके ऊपर बातचीत हुई है। किस तरह से सरकार की तरफ से कोई और प्रोत्साहन दिया जाए, प्राइवेट प्लेयर को किस तरह से इसमें ऐड किया जाए, ये सारी बातें इस कॉन्फ्रेंस के दौरान हुई। यानी बहुत सारा निवेश आने की संभावना बन रही है। यहाँ पे इस कॉन्फ्रेंस के दौरान चार बड़े पॉइंट के ऊपर डिस्कशन हुआ है, जिसमें आप देखें तो role of D R E in India sustainable development, second है empowering communities the role of distributed renewable energy in sustainable development, और तीसरा है uptake of D R E solution for M S P sector, और जो चौथा पॉइंट है वो है business model including finance D R E. तो बिल्कुल इस अलग अलग इन पॉइंट के ऊपर बातचीत हुई और किस तरह से आगे बढ़ा जाए उसके ऊपर ये सारा दारोमदार है कि किस तरह से यहाँ पे इस सेक्टर को ज़्यादा से ज़्यादा फाइनेंस प्रोवाइड किया जाए।
एक बड़ी गुड न्यूज और निकल के आ रही है। इंडिया और श्रीलंका मिलके 11 मिलियन डॉलर का एक बड़ा प्रोजेक्ट कंप्लीट करने जा रहे हैं। श्रीलंका और ये प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत जो करीब देख सकते हो कि बड़ा एक प्रोजेक्ट है जो renewable एनर्जी का जो प्रोजेक्ट होगा, हाइब्रिड प्रोजेक्ट, वो कंप्लीट होगा। यह होगा तीन जो आइसलैंड है, जा जिसमें आप देखें तो जाफना पेनिनसुला जो नॉर्दर्न श्रीलंका के अंदर है, वहाँ पे ग्रीन एनर्जी के प्रोजेक्ट कंप्लीट किए जाएंगे और इसके लिए इंडिया की तरफ से पूरा सपोर्ट मिलेगा। इंडिया यहाँ पे फाइनेंस प्रोवाइड करेगा और श्रीलंका में ये प्रोजेक्ट कंप्लीट किए जाएंगे। यानी कुल मिला के देख सकते हो कि इंडिया के अलावा श्रीलंका में भी कंपनी तेज़ी से सारी कार्य करने शुरू हो चुके हैं इंडिया की कंपनियां, और फाइनेंस की ज़रूरत पड़ेगी। और इसके लिए आप देख सकते हो कि ireda जो 100% ग्रीन एनर्जी सेक्टर को फाइनेंस प्रोवाइड करती है, इसके लिए एक बड़ा मौका निकल के आ रहा है। तो ये सारी एक के बाद एक जो डील निकल के आ रही है, जो जो बहुत सारे जो नए प्रोजेक्ट निकल के आ रहे हैं, वो सारे साबित कर रहे हैं कि ireda में तेज़ी आने वाली है। और ऐसे में आपको लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके ireda में निवेश के बारे में सोचना चाहिए। एक बड़ी अपडेट हरियाणा से भी निकल के आ रही है। हरियाणा में छठा नेशनल एनर्जी समिट हुआ है, जिसमें हरियाणा किस तरह से अपने यहाँ पे क्लीन एनर्जी को आगे बढ़ाया जाए उसको लेकर यहाँ पे बातचीत हुई है। 29 फरवरी को ये पूरा समिट कंप्लीट हुआ है, जिसमें बहुत सारे लोगों ने हिस्सा लिया, अलग अलग कंपनियों ने। और देख सकते हो कि हरियाणा में वो सारी अपॉर्चुनिटी देखी जा रही है कि किस तरह से ग्रीन एनर्जी को ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टॉल किया जाए, चाहे वो विंड एनर्जी हो या सोलर एनर्जी। तो ये एक के बाद एक जो राज्य है वो अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं, अपने यहाँ पे इस इंस्टॉल कैपेसिटी को बढ़ाना चाहते हैं ताकि जल्द से जल्द नेट जीरो कार्बन पॉलिसी पहुँचा जाए। ये बहुत अच्छी बात है। और ireda जिसका बिजनेस भी बहुत ही शानदार है, आप देखो इसका रेवेन्यू लगातार बढ़ रहा है। 2019 में जहाँ पे 2020 करोड़ के आसपास था, वो 2023 में 3481 करोड़ तक पहुँच गया, बहुत ज़बरदस्त तरीके से। और हर साल बढ़ रहा है रेवेन्यू, प्रॉफिट भी बढ़ रहा है। प्रॉफिट तो बहुत ही ज़बरदस्त बढ़ा है। 2019 में जहाँ पे मात्र 244 करोड़ के आसपास था, वो 2023 तक 864 करोड़ तक पहुंच गया। ज़बरदस्त बढ़ा है प्रॉफिट। और ये आंकड़े बहुत ज़्यादा उत्साहवर्धक है, जो इशारा करे कि स्टॉक आने वाले इसमें कमाल कर सकता है। यहाँ पे इसका जो नेट कैश फ्लो जो निगेटिव था वो भी पॉजिटिव हो चुका है। आप देखें तो मार्च 2021 में minus seven hundred sixty seven crore था, जो मार्च 2022 में घट के माइनस एटी नाइन करोड़ के आसपास रहा, लेकिन मार्च 2023 में ये सेवन करोड़ पॉजिटिव है। तो कंपनी के पास फिलहाल कैश फ्लो भी है और इस समय जो बिजनेस बढ़ रहा है इसकी लाइबिलिटी भी बढ़ रही है, क्योंकि लगातार ये फंड प्रोवाइड कर रहे हैं। मार्च 2021 में thirty thousand two hundred ninety two crore के आसपास थी, जो मार्च 2022 में बढ़ के thirty six thousand seven hundred eight crore के आसपास पहुंची। मार्च 2023 में ये fifty thousand four hundred forty six crore के आसपास पहुंच गई। इसका मतलब बिजनेस बिल्कुल पटरी पे और बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे कम्युनिटी सेंटिमेंट स्टॉक के साथ बना हुआ हंड्रेड परसेंट बाई की कॉल है, तो बिल्कुल आपको दाव लगाना चाहिए। आने वाले समय ireda आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स वाले ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.